भारत और पाकिस्तान के बीच द्विपक्षीय चर्चा चाहता है अमेरिकी। अमेरिका के शीर्ष अधिकारी भारत और पाकिस्तान के बीच उत्पादक चर्चा चाहते हैं। भारत द्वारा संविधान के अनुच्छेद 370 को निरस्त किए जाने के बाद जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा वापस लिया और 5 अगस्त को राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया। 2019 भारत और पाकिस्तान के रिश्ते बिगड़े। अमेरिका के एक शीर्ष अधिकारी के मुताबिक अमेरिका का भारत और पाकिस्तान दोनों के साथ जटिल संबंध है और वह दोनों देशों के बीच अपनी अपनी आबादी के कल्याण को आगे बढ़ाने के लिए शब्दों की जंग को लेकर रचनात्मक बातचीत को तरजीह देता है। कश्मीर और पाकिस्तान की तरफ से आने वाले सीमा पार आतंकवाद ने भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में बार बार तनाव पैदा किया है। भारत और हमारा वैश्विक रणनीतिक गठबंधन है। मैंने पाकिस्तान के साथ अपने करीबी संबंधों का भी जिक्र किया है। हमारे दिमाग में ये कनेक्शन एकतरफा नहीं है। न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ हाल में की गई भड़ास के बारे में पूछे जाने पर अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता नेड प्राइस ने सोमवार को अपने दैनिक संवाददाता सम्मेलन में संवाददाताओं से कहा। प्राइस के अनुसार इनमें से प्रत्येक कनेक्शन अमेरिका के लिए आवश्यक है, साथ ही पाकिस्तान और भारत के साथ अमेरिका के साझा उद्देश्यों को बढ़ावा देने और पीछा करने के लिए भी। हम भारत और पाकिस्तान के बीच अपमान का आदान प्रदान नहीं देखना चाहते क्योंकि दोनों देशों के साथ हमारी साझेदारी है। हम चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान उत्पादक संबंधों में शामिल हों। हमारा मानना है कि यह पाकिस्तान और भारत के लोगों के लाभ के लिए है। हम संयुक्त रूप से और द्विपक्षीय रूप से बहुत सी चीजों को पूरा कर सकते हैं, प्राइस ने क्वेरी का जवाब दिया। संदेह की बात यह है कि भारत और पाकिस्तान के बीच ऐसे मुद्दे हैं जिन पर ध्यान दिए जाने की जरूरत है। उन्होंने कहा, दोनों के लिए एक साथी के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका मदद करने के लिए तैयार है। भारत द्वारा संविधान के अनुच्छेद 370 को निरस्त करने, जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को रद्द करने और 5 अगस्त 2019 को राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित करने के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच संबंध बिगड़ गए। पिछले सप्ताह विदेश मंत्री एस जयशंकर के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को सूचित करने के बाद कि आतंकवाद का समकालीन महाकाव्य बहुत सक्रिय है और उनसे निपटने के लिए सामूहिक कार्रवाई का आह्वान किया। पाकिस्तान के विदेश मंत्री भुट्टो जरदारी ने प्रधानमंत्री मोदी पर व्यक्तिगत हमले का सहारा लिया और आरएसएस की आलोचना की। जयशंकर ने किसी भी राष्ट्र का जिक्र करने से परहेज किया, लेकिन यह साफ था कि वह पाकिस्तान को अल्टीमेटम दे रहे हैं।
बाद में उन्होंने न्यूयॉर्क में संवाददाताओं से कहा कि पाकिस्तान को आतंकवाद का दुनिया का केंद्र माना जाता है। उन्होंने 2011 में अमेरिकी राष्ट्रपति हिलेरी क्लिंटन की इस्लामाबाद को दी गई सीधी चेतावनी को याद करते हुए कहा था कि किसी के पिछवाड़े में सांप रखने से आखिरकार सांप रखने वाले व्यक्ति का डसना होगा। अमेरिका और भारत का व्यापक रणनीतिक गठजोड़ है। यह कोई शून्य समस्थिति नहीं है, ये साझेदारी अपने दम पर खड़ी है। हम अपने भारतीय और पाकिस्तानी दोनों मित्रों के साथ लाभकारी गठजोड़ को संरक्षित करने के मूल्य को देखते हैं, वास्तव में आवश्यकता है। इसके अतिरिक्त इनमें से प्रत्येक रिश्ते के कई पहलू हैं, मूल्य के अनुसार। इसलिए हमारे बीच एक ऐसा संबंध है जिसमें हम एक दूसरे के साथ खुले और ईमानदार हो सकते हैं, जबकि हम भारत के साथ अपने विश्वव्यापी रणनीतिक सहयोग को मजबूत करते हैं। उन्होंने कहा, जब हम असहमत होते हैं या मुद्दे होते हैं तो हम उन्हें एक दूसरे के सामने व्यक्त करते हैं, जैसे हम अपने पाकिस्तानी दोस्तों के साथ करेंगे। एक अलग प्रश्न के उत्तर में प्राइस ने कहा कि जब प्रधानमंत्री मोदी ने पिछली गर्मियों में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को सूचित किया कि यह संघर्ष का युग नहीं है, तो दुनिया भर के राष्ट्र प्रसन्न हुए। मुझे लगता है कि यह उल्लेखनीय है। जी ट्वेंटी ने भी बहुत समान भाषा का उपयोग किया, जो मेरा मानना है कि सबूत है कि यह एक कॉल था जो इस देश के साथ साथ दक्षिण एशिया, यूरोप और दुनिया के अन्य हिस्सों में सुना गया था। उन्होंने टिप्पणी की कि निस्संदेह संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका स्वागत किया जाता है। शीर्ष अमेरिकी अधिकारी ने कहा कि यह महत्वपूर्ण था क्योंकि भारत की तरह रूस के साथ अमेरिका का कोई संबंध नहीं है। रूस कई वर्षों तक भारत के साथ इस तरह से काम करने के लिए तैयार था कि उस समय अमेरिका नहीं था। बेशक प्राइस ने नोट किया है, हाल ही में चीजें बदल गई हैं। तथ्य यह है कि अमेरिका अब भारत का पहला रिसोर्ट भागीदार है, जो पिछले प्रशासनों की एक गैरपक्षपातपूर्ण विरासत है। संभवतः इसकी शुरुआत पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश के साथ सबसे महत्वपूर्ण है, उन्होंने दावा किया। आने वाले वर्ष में जब भारत जी बीस की मेजबानी करेगा, उन्होंने भविष्यवाणी की कि न केवल हमारे दोनों देशों के लिए बल्कि दुनिया भर के लिए हम एक साथ बहुत कुछ कर सकते हैं। मुझे लगता है कि हम इसका एक अच्छा उदाहरण देखेंगे। प्राइस जारी रहे, मुझे पता है कि हमारे पास भारत आने का मौका होगा, जी बीस के संदर्भ में भारत के साथ निकट संपर्क में रहने का मौका होगा और हम यह देख पाएंगे कि हमारे दोनों देशों और देशों की एक विस्तृत श्रृंखला के बीच सहयोग क्या दे सकता है।